सिर्फ चाय पिलाकर आप किसी भी शादीशुदा महिला और कुंवारी लड़की को अपना बना सकते हैं, उसके दिलो दिमाग में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। जी हाँ मेरे भक्तों, सिर्फ चाय पिला करके। इस चाय के साथ में आपको कुछ टोने टोटके करने होंगे, जिसके बाद में वह स्त्री आपसे खुद मोहब्बत करने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। सिर्फ 30 से 40 सेकंड का आपको समय देना है और आप इस चाय के साथ में टोने टोटके कर दीजिएगा। और इस चाय को जिस भी स्त्री को पिलाइएगा, जिस भी कुंवारी लड़की को पिलाइएगा, 24 घंटे के भीतर में वह आपकी दीवानी हो जाएगी, आपके प्यार में मदहोश हो जाएगी, आपसे मिलना चाहेगी, बात करना चाहेगी। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, बहुत सारे ऐसे मेरे भक्त हैं, बहुत सारे ऐसे व्यक्ति हैं जो सोच रहे होंगे कि सिर्फ चाय से आप किसी स्त्री को कैसे अपने वश में कर सकते हैं। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, ये आम चाय नहीं है, ये मामूली चाय नहीं है, क्योंकि आप इस चाय के साथ में टोने टोटके करने वाले हैं सिर्फ 30 सेकंड का समय दे करके। मेरे भक्तों, ये बहुत ही आसान है, आप घर बैठे कर सकते हैं। कैसे करना है आइए बताते हैं। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बेल घंटी को जरूर दबाइएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, देखिएगा, जिस भी कुंवारी लड़की को अपना बनाना चाहते हैं, अपने प्यार में दीवानी बनाना चाहते हैं, या शादीशुदा महिला को अपना बनाना चाहते हैं, अपने प्यार में मदहोश करना चाहते हैं, तो आप सबसे पहले एक चाय तैयार कीजिएगा। 5-6 कप हो या 1 कप हो, कोई ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए कि उसके साथ में कोई और व्यक्ति है तो उसको भी तो पिलाइएगा ना। तो आप क्या कीजिए, चाय को लेने के बाद में सबसे पहले आप चाय बनाइए, या चाय बन गया है पहले से कोई बात नहीं है, दुकान से भी ला रहे हैं या कहीं से भी चाय को लाएं, कोई मतलब नहीं है। बस आपको टोने टोटके करना है। कैसे करना है आइए बताते हैं। थोड़ी सी मात्रा में केसर लेना है, केसर थोड़ी सी मात्रा में केसर, ज़्यादा नहीं लेना है। और उस केसर को अपने हाथ में, दाहिने हाथ में इस प्रकार से रख करके मैं जो मंत्र बता रहा हूं इस मंत्र का प्रयोग करके इस पे फूंक मार दीजिएगा केसर के ऊपर। और इस मंत्र पढ़े हुए केसर को, टोने टोटके किए गए इस केसर को जैसे ही चाय में मिला करके उस स्त्री को पिला दीजिएगा, वो आपके प्यार में पागल दीवानी बन जाएगी, आपके पीछे पड़ जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। कौन सा मंत्र है आइए बताते हैं। सबसे पहले आप केसर को अपने हाथ में इस प्रकार से रख लीजिएगा और मंत्र इस प्रकार से पढ़िएगा।
ओम चन चामुंडाय अमुकी मे वस्मनाय स्वाहा। ओम चंड चामुंडाय अमुकी मे वस्मनाय स्वाहा। इस मंत्र का प्रयोग आपको 108 बार करना है, ज़्यादा नहीं। और इस पे फूंक मारना है। फूंक मारने के बाद में इस केसर को आपको क्या करना है, इसको कूच करके, ठीक है ना, या पीस करके या कूच करके महीन बना करके उस चाय में मिला दीजिए। और जैसे ही चाय में मिला दीजिएगा, इस मंत्र को ऊपर से 7 बार पढ़ करके इसमें फूंक मार दीजिएगा चाय में। और उस चाय को उसी स्त्री को पिलाए जिसको अपने वश में करना चाहते हैं, अपने प्यार में पागल दीवानी बनाना चाहते हैं। वो स्त्री आपके बिना नहीं रह पाएगी, पल पल आपके प्यार में तड़पेगी, आपसे मिलना चाहेगी, आपसे बात करना चाहेगी। और ध्यान दीजिएगा, इसी मंत्र में अमुकी के जगह पर उस महिला का नाम देना है जिसको अपने वश में करना है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, बस ध्यान देना है कि जब वो vashikaran totka आप कर रहे हैं, कोई देखे नहीं, कोई टोके नहीं और किसी को पता भी ना चले कि आप किसी के लिए vashikaran totka टोने टोटके कर रहे हैं। जैसे ही वो चाय पी लेगी, आपकी दीवानी बन जाएगी, कोई भी नहीं रोक सकता है। और इस vashikaran totka को कोई भी नहीं काट सकता है, कोई भी नहीं हटा सकता है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी video बनाएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।